प्राइब आज आपके सामने है और नीव 2023 मरूति सुसुकी फ्रॉंक्स आज की इस वीडियो के निदर ना आपके यहाँ पर इस कार के प्रॉपर डिटेल वाकराउंड वीडियो मिलने वाल है साथ ही हम बात करेंगे इसके सबी फीचर्ज और साथ इसके एकस्पेक्टेद प्राइज के वारे में और बलेनों का करेंटली मार्च 2023 में प्राइस चार्ट हो जाता है 6.56 लाक रुपीस है तो यहां पर अगर एक लाक रुपी का प्रेमियम आ जाता है तो कहीं न कहीं पूरा जस्टिफाइड रहने वला है तो यह होगी प्राइस की यहां पर इसमें बात और टॉप एंड विरि टू लीटर फोस लेंडर नाच्रली एस्परेटेड़ पेट्रोल और साथी 1.0 लीटर टूबो पेट्रोल जो कि इस कार में नेया इंट्रेड्यूस किया गया है जो 1.2 लीटर पेट्रोल है वह इसे हम आपको बलेनों के अंदर मिल जाते है जो कि प्रेड्यूस करते है 89 PS की पावर और यह ट्राइट एंट टेस्टेड एंजन जो कि इसमें प्रवाइड किया जाने वला है बाकी जो ने इंजन इस कार में आ रहा है 1.0 लीटर का बूस्टर जेट पेट्रोल एंचन वह मैं आपके हाँ पर एक बरी दिखा जोता हूं वह आपके हाँ पर इसमें कुछ इस तरह का कंप्लीट मिलने वाला है और यह में लिए पर्फॉर्मेंस और इंजन रहेगा ट्रॉपर इंसलेशन के साथ यह आएगा और आप एक्सपेक्ट कर सकते कि आपके हाँ पर यह एंजन काफी ज्यादा बढ़िया पर्फॉर्मेंस निकाल कर दे रहेगा बागी फिल लोग वेरिंट्स आपके हाँ पर इसमें नाच्रली एस्पेरेटेड़ पेट्रोल इंजन के साथ मिलेंगे बागी अगर आप इस कार को कंसिडर कर रहे हैं और बाय करना चाहते तो आप विजिट कर सकते हैं ट्राइस सीटी ऑटो जो की है जिरख पुर पंजाब में इनकी क संदी सी स्मैल ओवरौल फ्रेडियूस हो जाती है वेदर की वीचा से तो बढ़ते है कार के फ्रन्ट प्रॉफाइल की तरफ और बात कर लेते है इस कार के फ्रन्ट प्रॉफाइल के बारे में तो सबसे बेए आप के यहां पर इसमें कुछ इस तरह की फ्रन्ट ग्रिल तरह मिल जाते हैं इसके side turn indicators and dual function as a LED DRL भी work करते है कुछ इस तरह से नीचे आपके यहां पर इसका headlamp के unit मिल जाएगा यहां पर आपके इसमें trio beam LED headlamp software किये जाते हैं नीचे वाल दो units यहां पर low beam के लिए गये उपर वला एक आपके यहां पर इसमें high beam के लिए मिल जाता है बागी fog light वगेरा को option आपको यहां पर wrongs के किसी भी वेरिंट के अंदर नहीं मिलने वाल है and overall front profile को लोग कुछ इस तरह आपको यहां पर कार का complete मिल जाएगा नीचे ना आपके यहां पर इसमें silver color के अंदर इसकी full cladding भी मिल जाएगी जो काफी साथ overall एक कर देती है बागी अगर इसके side profile की बात करें तो side में आपको यहां पर इस पे देखने को मिल जाता है इसके 16 inches के diamond cut design में alloy wheels जो कि आते हैं 205 60R 16 section टायर profile के साथ फ्रेंट डिस प्रेक्स आपके हां मिल जाएंगी पीछे आपको ड्रम ब्रेक्स ही दी गए बाकि फुल बॉड़ी क्लाडइंग आप यहां पर इसकार की देख सकते हैं इसके उपर यहां पर साइट टर्न इंडिगेटर मिल जाएगा नीचे आपको यहां पर इसमें एक कैमरा दिया गया प्रॉपर 360 वी उख लिए रिख्वेस इंचर आपके यहां पर इसके डूर हांडल मिल जाएगा यहां बाकि ग्रीन टिंटेट ग्लासे आपके हां पर इस की भी वीरियंट के अंदर पीछे आपके हां पर मिल जाता है शाक्फिन एंटीना और साथ यहां पर खड़िये मारूती सुजुकी बलेनों जिस के उपर की यह कार बेस्ट है मतलब प्रॉपर आप कह सकते सेम प्लैक्फॉर्म के यह दोनों कार्स हैं तो इन दोनों का भी न आपके हां स्पॉइलर के साथ दी गई है और कनेक्टेट टेलनम्स आपके यहां पर इस कार में पूरी मिल जाती है जो कि आप देख सकते कित्ती ही जादा जबलस लग रही है लाइट अपको मिल जाता है यहां पर आपके स्विम मिल जाएगी फ्रॉंक्स की बाचिंग उप बंपर बिन आपके हां पर इस पर डियल टोन शेट पूरा देखने को मिल जाता है दो रिफ्रेक्टर्स भी हां पर इस पर दिये जा रहे हैं और अब चलते कार के अंदर चेक कर लेटें इस कार के इंटीर्यर को भी लेकिन उससे पहले आपके हां पर एक कम्प्लीट लुक देखता हूं इस कार का बाक साइड से और यहां की अगवायत करें तो यहां पर आपको मिल जाएगा रिक्वेस्ट सेंसर इसके डोर हैंडल के उपर कीलेस एंटी के लिए यह आपको ना तीनों साइट पर प्रवाइड किया जाते हैं दोनों डोर पर पीछे टेल गेट पर बागी डोर पैड की अगवाद करें तो कुछ इस तरह के आपके यहां पर कम्प्लीट मिल जाता है जो कि आपको डियल टोन के अंदर प्रवाइड किया जा रहे हैं ग्लॉसी ब्लाक टचिस आपके हां पर इस पर कम्प्लीट यह मिल जाएंगे और वर्वेम्स आप इसमें एलेक्ट्रोन की जस्टन फोल्ड कर सकते हैं यहां पे अपको लेदर पैडिंग में जाएगी दोर हैंडल आपके हां क्रोम में दिया गया ऊपर आपको हैं ट्विटर मिल जाता है बाकि नीचे आपके यहां स्पीकर मिलेगा साथी बॉटल फोल्डर भी मिलेगा और डॉर करें ट्रेवल डोल जोए काफी साथ ओवराल वाइड ओपन हो जाता कार के अंदर एंटे एक्जिट करने में आपके हां पर दिक्कत नहीं आने वाली है अंदर आती आपके हां पर इस पर देखने को बिलती है मैनिल एजस्मेंट के साथ इसकी ड्राइवर साइट सीडियों क के बात करने थे इस कार की की किस के बार में इस तरह की की जा रही है जोगी यह लौकर अनॉक्ट के साथ यहां पर आपको इस पर मिल जाता है एंजिन स्टार्ट चॉप कश्वें जैसे आप इसे प्रेस करेंगे दूबर आपकी कार के यहां पर एकनिशन आनु हो जाएगा कि यहां पर सबसे बात किए तो यहां पर आपको सके अंदर कुछ स्थरा कभाई इल्युमिनिशन के साथ इंस्ट्रमेंट क्लस्टर ऑफर किया जाना वाला है सेंटर में आपको मिल जाते हैं मैं इसक्रीन का पर आपको में पिन दिये गए टॉकल्स की मिल चे पूरा कंट्रोल कर सकते स्टेरिंग विल किया यहां पर बात किया जाते हैं पर आपको इसकार के अंदर फुली लेधर आप डीकट स्टेरिंग वील प्रवाइड किया जा रहा है जो कि वह अच्छी ग्रेपिंग आफ अगलता है नीच आपको ग्लॉसी लाक इंसर्ट पर मिल जाएंगे आपको दोनों चीज़े दी जारी है और यहां पर आपको ट्राक्शन कंट्रोल का स्वेच मताइक वियू का बटन मलता है तो जैसे आप इसे प्रेस करेंगे हां पर सब्सक्राइब कोई कंपारेशन ही नहीं है सेग्मेंट के अंदर इस सच्छा कामरा मैंने भी तक नहीं देखा इस प्राइस वाइंड की सबसे बाकि यहां पर आपको एक हैडलेट लेवर मिल जाता है और इंजन ऑन अफ का स्वेच दिया गया इंजन सब्सक्राइब का पूड़ लुक इस कार का मिल जाएगा यहां की बात करें तो यहां पर आपको इसके अंदर नाइन इंचिस की स्क्रीन ऑफर की जा रही है जो किया दिया न्रॉड डॉट और आपल कार्पले के साथ इसके अंदर आपके यहां पर दोनों के अंदर ही वायरलेस किनेक्टिव मिल जाएगा और बेसिकली सभी विरेंच के अंदर इसकार में फुली आटमाइट क्लाइमेट कंट्रोल आ रहे है विल्वोट का पाव सॉकेट है फिर यहां पर एक यहां पर यहां पर इसमें मिल जाता है तो आप अपना फोन यहां पर वायरलेसली चार्ज कर पाएंगे मा साथ ही आपको 360 भी प्रॉपर मिल जाएगा साइट पर बाकि डिफ्रेंट विव एंगल भी आपके हां पर इसमें क्यामरा के मिल जाते और पाकिंग सेंसर कर दिस पर आपको मिलेगा आपकी अमेडी स्क्रीन के अंदर जो की तभी वो करेगा जब पीछे कोई अब्जेक्ट होगा यहां पर आपके स्कार केंदर 5-speed manual के लावा 6-speed automatic और 5-speed empty gearbox का भी option मिल जाएगा 5-speed manual और 5-speed empty आपको मिलेगा 1.2 लीटर वाल एंजन के साथ और 6-speed auto 5-speed manual आपको मिलेगा 1.0 लीटर वाले boosted jet petrol engine के साथ बागी उसके बीच आपके यहां पर storage space मिल जाती है फिर आपके fabric seats offer की जारी है जो कि overall काफी ज़्यादा बढ़िया कुशनिंग प्रवाइड दरिया ना मैं को personally की कुशनिंग जो है वो Grand Vitara से भी ज़्यादा बढ़िया लगी कि आपके adjustable type case पे headrest मिल जाएगा and sheets आप यहां पर इसमें देख सकते हैं कुछ ऐसी को टीटे मिल जाती है लाकि यहां पर आपके इस पर पूरा leather offer किया जा रहे है जो कि काफी ज़्यादा premium लग रहे है और यहां पर आपको hard plastics ही मिलेगे सेफटी कि अगर बात करें तो यहां पर आपकेस कार के तो टोटल 6 air bags offer किये जा रहे है जो किने कफी ज़्यादा अच्छी बात है अँगर आता है कुछ इत्ति storage space इसके साथ decent spacing आपके हैं इसके मिल जाती है cooling वोगे रख फार्शन आपके यहां नहीं मिलेगा ऊपर आपके हैं Sun Street के अंदर इसमें vanity mirror मिल जाता है जो कि आता है जो कि आता है और एक रूफ लेट आपके हैं इसके पीछे भी मिल जाती है Sunroof अगे रख आपके हैं इसके टॉप इंदर भी नहीं मिलने वाल है और अब चलते इसकी बैक सीट में चिल कर चेक करने तो इसका बैक सीट का भी complete comfort तो कि आपको यहां पर इसके पूरी लेदर पैडंग इसमें मिल जाए कि ग्लॉसी ब्लाक इंसर्ट से आप यहां पर इसका देख सकते है क्रूम डूर हैंडल आ कोई भी आपको यहां पीछी की तरफ इसमें नहीं मिलेगा दोर उपनीं की बात करें तो कुछ इतना वाइड ओपन इसकार का दोर हो जाता कार करने अंदर आती आपको यहां पर इस पर तीन एड्जस्टेबल टाइप के हैड़र्स देखने को मिल जाते हैं आंदर आपके के अंदर रियर डेसिवेंट मिल जाते नीचे आपके हां पर चार्जिंग बोर्स तीएंगे टाइप सी और टाइप यहां मिल जाएंगे मैप पॉकिट अपर इसमें मिल जाती है वाकि अवर्ण डैश्बूट लुक आपके हां पर कुछ इस तरह का कंप्लीट मिल जाता है से जो कि काफी जादा प्रीमियम लग रहा है तो फ्लाइट मैं आपके हां पर दिखा चको स्पेस के अगर यहां पर बात की जाते हैं तो यहां पर देख सकते में कुछ इतने हां पर है जो कि मेरे साब से सफिशेंट है अगर आपकी हाईट शेक्स फीट तक है तो बाकि बल नहीं लग रही है बागी टू एडल्स और एक केट यहां पर बाक सीट में बड़े ही अराम से बैट पाएंगे सेंटर में थोड़ा सामपर आपके यहां पर इसमें देखने को मिल जाता है बट्ट तक कोई खास इशू यह नहीं बनाएगा आइसो फेक्स सीट मांट्स वग बात करें तो यहां पर आपके इसके अंदर कुछ इतना बूट एरिया देखने को मिल जाता है पार्सल ट्रेस पर आपके यहां पर इसका स्पेर वील मिल जाता है जो की है यहां पर बिल्कुल ही सेम साइज का 195 60 अब फिल्हाल बंद करते हैं इस वीडियो को तो यार आप में को सबसे वेल तो नीचे कमेंट करकर बताओ कि आपके कार ओवरॉल कैसी लगी बाकी साथ ही आपको नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक बिल जाएगा इंवाल्वान के स्प्लाश का पर्यूम का जिससी कि आप पा ज्यादा बढ़िया लगी और बलेनों से जो लोग अपग्रेड करना चाहते हैं वो जरूर से से कंसेडर कर सकते हैं 1.2 लिटर बहुत ही जादा जबतास टैने वाल है परफॉर्मेंस के मामले में 1.2 लीटर तो मोस्तली हां पर सबने चलाए योगा क्योंकि वो स्विफ्ट में भी आ रहे बलेनों में भी आ रहे और ओवरल वो इंजन भी इस कार का काफी ज्यादा रिफाइन है तो आपको ओवरल ये कार कैसे लोगी जरूर से मैं को कमेंट करके बताना बाकी यह थी गाइस कंप्लीट वीडियो आई होप यौल इंजुए इस वीडियो प्लीज शे प्रूर से आफ प्रेप्ट कार कैसे लोगी आफ ने परिफंड है कप अबाइस कि अरह सब्सक्राइब और करे आनके बासे लोगी यह अगी शेंडू हुए आनके टूर गूट खवरल यह इंवाना कार का बासे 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 से टूल-ब शेंड रशचे लोगी अज्य